नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत IPL मेगा उक्षन होने के बाद कई खिलाडी इधर से उधर चले गए मतलब पहले वो किसी दूसरे टीम में थे और उब किसी दूसरी टीम से खेलते हुए नजर आएंगे कई ऐसे बड़े खिलाडी भी रहे जो कि अब आपको दूसरी टीम में खेलते हुए नजर आएंगे वही कई ऐसे युवा खिलाडी रहे जो कि अपनी franchise के लिए बेहतर करते रहे लेकिन इस मेगा उक्सन में उन्हें अपनी टीम ने नहीं खरीदा जिसके बाद वो अब दूसरी टीम में शामिल हो गए हैं ऐसा ही एक नाम में आवेश खान का आवेश खान सबसे पहले आपको बता दें कि सबसे महंगे अनकैब्ड प्लेयर हैं उन पर 10 करोण की बोली लगी 20 लाख उनका बेस प्राइस था ऐसे में वो दिल्ली कैप्टल से अभी तक खेलते थे आप सब को पता है और दिल्ली कैप्टल के तरफ से खेलते हुए जिस तरीके से आवेश खान ने प्रदर्शन किया था वो काबले तारीफ था एक बात तो यहां तक थी कि महेंदर सिंग धोनी के सामने आवेश खान हमेशा सफल साबित हुए पिछले IPL में और अब आवेश खान दिल्ली कैप्टल के तरफ से नहीं होंगे और ऐसे में कप्तान रिशरफ पंत ने सौरी बोला है आवेश खान को और उन्होंने कहा है उन्होंने खुल कर बात की हैं दिल्ली कैप्टल का साथ चूटने पर उन्होंने बात करते हुए कहा मैं निल्लामी के वक्त फ्लाइट में था और मुझे उम्मीद देर बाद मैंने खुद को फिर से सामान ने किया इसके आगे आवेश खान ने कहा दिली के अप्तल से मेरा एक भावुक नाता है मैं चाहता था वहीं से खेलू हमारी फ्लाइट जब कोलकाता में लेंड हुई तो मैं होटल जाकर रिशपन से मिला तो उन्हें ने मुझे देख लखनव ने इसे बढ़ाते वे 10 करोन की बोली लगा दी थी तो उन्हें पर 5 के साथ ये भावुक पल थे ऐसा कहना है कि आवेश खान का इसी वज़ा से जब 10 करोन बोली पहुँच गई तो हमारी टीम ने तुम्हें नहीं खरीदा और हम अंडर 19 में 7 रहे हम मैंच 7 खेले इसे लिए हमारा एक अच्छा रिस्ता पंद के साथ है तो ये बाते आवेश खार ने कहीं और बताया है कि किस तरीके से दिल्ली ने पूरा प्रयास किया कि आवेश खान को दो बारा टीम में शामिल कर लिया जाए लेकिन बोली बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गई थी 20 ल ये माफ करना यार तो फिलहाल जिस तरीके से रिशफपंत ने गले लगा कर आवेश खान को ये सौरी कहा है और कहा है कि हम तुम्हें नहीं ले पाए इसका हमें दुख है इस पर आपका क्या कुछ कहना है अपनी राय हमें कमेंट कर ज़रूर बताया कर दो